मारास्ट विदानसवा चुनाओं को लेकर कई दौर की मीटिंग्स, किच-किच, बयानबाजी और अंद्रूनी लड़ाई के बाद आकिरकार विपक्षी गडबंदन महाविकास अघाडी में सीट शेरिंग पर सहमती बन गई है जिसके अनुसार कॉंग्रेश शरतपवार की अंसपी और शिफसेना यूविटी ने 85-85 सीटों पर चनाओं लड़ने की खोशना की है हाला कि कुछ सीटों पर बटवारे पर विचार विमर्श अभी भी जारी है एक प्रेस कॉंफरेंस को संबोधित करते वे संजिलाउट ने कल बताया कि कुल 288 सीटों में से 270 पर सहमती बन गई है बची हुई 33 सीटों में कुछ सीटें MVA के तीनों दलों को मिलेगी कुछ सीट इंडिया ब्लॉक के अन दलों को दी जाएगी हाला कि अन दलों को कितनी सीटें दी जाएगी ये अभी नहीं बताया गया है तो सीट शेरिंग तो हो गया पर बड़ी खबर ये है कि सीट शेरिंग के कुछ बड़े नेता काफी ज़ादा नाराज बताया जा रहे है इसी बवाल के बीच बन जारा समुदाई के बड़ेनेता माने जाने वाले महंत सुनील महराज ने शिवसेना युविटी को अलविता क्या दिया है पार्टी छोड़ते वे उन्होंने उद्धव ठाकरे पर समय नहीं देने का आरोफ लगाया है और बताया तो ये जा रहा है कि अभी कॉंग्रिस भी तूटने वाली है कॉंग्रिस के अंदर भी जबर्दस्त कला मचा हुआ है कबर ये भी सामने आई कि छगन भुजबल के बतीजे समीर भुजबल जो एंसीपी के मुमवई इकाई के अध्यक्ष थे उन्होंने इस्तिफा दे दिया उन्होंने नांद गाव विधानसभा सीट से निर्दलिय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लणने का अलान भी कर दिया है साथी महायूती में बच्चे 106 सीटों को लेकर दिल्ली में एहम बैठक हुई है तो महायूती और MBA की चुनावी अपडेट आपको देंगे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूड़े में मौझूद है Capital TV के एडिटर इंचीफ डॉक्टर मनिश कुमार और एक्सक्यूटिव एडिटर राजी जी सर आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है सर आखिरकर MBA में सीट शेरिंग का फॉर्मूला सामने आ गया है हलाकि 33 सीटे अभी भी बच्ची है क्या अपडेट है देखिए अपडेट यह है कि अभी तक मामला जो है डवाडोल है अब जिस 65 सीटों के उपर उमिद्वार उतारने का एलान कर रहे हैं उद्दव ठाकरे साथ के उपर दावेदारी कॉंग्रेस पार्टी और NCP ने सर्थ पवार ने डाल दी है यह किस तरीके से बटवारा हुआ यह समझ में नहीं आ रहा है अभी कुछ देर पहले संजर आउत आये उन्होंने घोसना कर दी कि बही कुछ उमिद्वारों को हम वापस लेंगे डिकलेर कर दिया उमिद्वार यह भी भॉम भी दे दिया और अब कह रहे हैं कि हम वापस लेंगे मतलब आकड़े सिर्फ फाइनल हुए सिर्फ फाइनल नहीं हुए एक कंफूजन अभी भी क्रियेटेड है और यह आगे चलके बड़े बिस्फोट में कनवर्ट होगा अब उद्व ठागरे ने जिन साथ सीटों के उपर उमिद्वार खड़े कर दिया जिसके उपर दावेदारी हो रही है उसमें कॉंग्रेस पाटी रामटेक बैंद्राइस्ट नासिक पस्चिम इस पे जो है वो कहरी कि भई यह तीन को वापस लो यह हमारी सीट है अब उद्व ठागरे के तरब से कहा जा रहा है कि नहीं हम सब तो नहीं वापस लेंगे उसी तरीके से परभणी परांडा कुर्ला बीड इन सीटों के उपर एंसीपी करी कि भई हमें दो यह हमारा सीट है यह कहां आपने क्यों मिद्वार डिकलेर कर दिया अब इससे बवाल मचा तो अभी कुछ देर पहले संजर आ होता है कि भई हम फिर से फानल लिस्ट निकालेंगे यह क्या चल रहा है क्या मजा है आप यह समझे पचासी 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 आपने कर दिया तो अभी भी तो बचे हुए तैतिस जो ख़बर इंसाडर्स बता रहे हैं वह यह बता रहे हैं कि नाना पटोले ने कहा कि अठारा पर उनकी निजर है उस पर कॉंग्रेस जो है वह दावेदारी करना चाह रही है और पंद्रह वह सीटे जाएगी समाजवादी पार्टी और बाकी जो इंडिया लाइंस के लोग वामपती और उनके लिए पंद्रह और अठारा तो अभी यह जो बताया जा रहा है कि भाई सीट सेरिंग का फर्म अठारा एक सोतीन का अक्रा सुरु से ही कॉंग्रेस पार्टी वाले तो यह जिद पचासी-पचासी कि क्यों यह अगर शिवचे ना कोई खबर बता रहा था सौ पर लेंगे तो संचुरी मारेंगे तो यह करेंगे अभी तो आप यह तो और यह कि समाजवादी पार्टी को भी देना है वहां पर और भी लोगों को देना है तो यह सारी चीजें अभी कंफ्यूजन की इस्थिती में है मतलब अभी एक दो दिन और लगेगा तब जाकर के यह महाविकास अगारी का जो यह तीन अलग-अलग साइज के पईये वाली जो गारी जो है कहीं पर जाकर के कि मतलब अभी वी कुछ फाइनल नहीं हुआ है सर कहते हैं तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा एक नहीं दो दो तीन इनों नहीं छोड़ दिया यानि कि 33 सीटे किस-किस के खाते में जाएगी क्या चल रहा है अंदर देखे 33 सीटों की बात नहीं है यह 85-85 सीटों का जो फार्म संदन है मायूती उन लोगों ने पहले से तै कर लिया और इन लोगों ने अपने कंडिडेट भी उतार दिये 99 सीटों पर कंडिडेट उतार दिया भारतिय जन्ता पार्टी ने 35 सीट पर एनसीपी ने 48 सीट पर शिव सेना ने अब एकना सिंदे ने भी उतार दिया लेकिन सीटों पर उतारना या फिर आपस में मंथन करना बैठक करना वो अलग बात है और सीट सेरिंग के बीच जगड़ा करना दूसरी बात है यह मैसेज क्या जा रहा था सीट सेरिंग पर इन ल तलक तलक तो अजित पवार ही रहते हैं उन्होंने भी एक बार कहा कि नहीं बहुत परेशानी हो रही है हमें सीट नहीं दी जा रही है हम और ज्यादा डिमांड कर रहे हैं उन्होंने भी नहीं कहा ने एकना सिंदे ने कहा तो मैसेज जा रहा है कि यह लोग बैठक कर रहे ह एक सहमती बनाने के लिए और दूसरी तरफ ये महाविकास अगाड़ी में मैसेज क्या जा रहा था कि ये हर मीटिंग में जगड़ा करके बाहर निकलते हैं संजराउत ने कहा नाना पटोले को हम देखना नहीं चाहते हैं कॉंग्रेस बैकफूर पर आई और उन्हें बाला जा रहा है कि फाइनल होगा ही नहीं उसमें कम से कम एक फार्मूला डेवलप करते हैं कि लगभग बराबर बराबर सीटे क्योंकि मामला अटका कहा है शिप से ना कह रही है कि कॉंग्रेस और हम दोनों सौसों सीटों पर हो सकता है दूसरे को कितना भी दे दो कोई मतलब नह है लेकिन मेरे से जादा सीटों पर चुना मत लड़ो तो शरत पवार ने फार्मूला दिया कि पचासी पचासी सीटे जो है हम तीनों बराबर बराबर सीटे का एनाउंस्मेंट कर देते हैं और जहां असहमती है वहां पर हम लोग बैठ के आगे बात कर लेंगे जिससे कि य हुए नहीं है तो यह जो मैसेज का साइकलोजिकल गेम चल रहा है उसी दबाब में आकर महाविकास अगारी ने यह फार्मूला डेवलप किया लेकिन इससे होगा क्या क्योंकि इन लोगों के लिए समस्या सारी तीनों पार्टियों के लिए है पहला यह अननिचुरल एलाइ उनके जो दूसरे नेता हैं अगर आप सौ के आसपा सीटों पर लड़ते हो तो बीस विधान सभा सीटों पर जो आप दूसरे पार्टि को दोगे वहाँ पर पहले से कंडिडेट है जो पिछली बार चुनाव लड़ाता और ऐसे स्थिति में वो बगावत करने के लिए तया वो तो सीट सेरिंग का फार्मूला फाइनल होने और उसके बाद कंडिडेट की लिस्ट निकालने के बाद होगा अभी से ही उद्धव ठाकरे की पार्टी में जो खलबली मची है कही नेता छोड़ कर जा रहे हैं वही इस्थिति कॉंग्रेस में भी होने वाले है और नेता किसको दिया जा रहा है तो कॉंग्रेस के लोगों को असलम से कभी कुछ देर पहले पहुंचे थे और उन्होंने कहा कि बरसोवा से मेरा भतीजा चुनाओ लड़ना चाह रहा है आप अपने उमिद्वार को पीछे कर लो आप समझे आप दूसरे को समय दे रहे हो बरसोवा क को मेसेज भी दिया जाता कि असलम से खाये थे असलम से नहीं डिमांड किया है और उद्व ठाकर जो है उसके डिमांड को मानने को तैयार हो गए अब यह इस तरह की चीज़ें आप करेंगे तो आपकी पाटी तो एक जगह रुकी कि नहीं और आपको सीख लेना चाहिए महा पाजूती में क्या हुआ कि वहां पे अल्रेडी क्लियर कट सीटों का बटवारा हो गया लेकिन फिर भी कंशूजन किस बात को लेके क्योंकि भारती जंता पाटी ने अजित दादा को कहा कि यह नवाब मलिक चुनाओं नहीं लड़ेगा यह नवाब मलिक जो है यह कि वह एंसीपी के बड़े लीडर है जेली विल सब गए अब दिक्कत यह हो रही है कि अजीत पवार को यह लग रहा है कि एक-दो मुस्लिम लीडर बड़े-बड़े चेहरे को अगर हम साथ में ले लेंगे तो मुस्लिम का बोट आ जाएगा तो वहां तो मना कर दिया गया तो अभी जब लो रिकॉर्डिंग के लिए आ रहे थे उससे पहले अमिशा के साथ तीन घंटे बैठक होई और यह मीडिया वाले चला रहे हैं पूरी कहानी कि वह सीट बटवारों को लेकर कि यह प्रावलम चल रहा है वो चल रहा है कोई प्रावलम नहीं है अमिशा ने त उनको टिकट NCP दे रही है अजीद पवार के अब दिल्ली आये तो दिल्ली में और खुसखबरी आ गई इनकी खुसखबरी यह आ गई कि सुप्रेम कोट में आज सुनवाई थी कि घड़ी कौन इस्तमाल करेगा तो घड़ी जो है जो है वो लेकर के भाग गया जीद दादा सुप्रेम कोट ने कहा नहीं अजीद पवार ही इस्तमाल करेगा उसके इस्तमाल पर कोई रोक नहीं लगाया जा सकता तो मामला कल हम लोगों ने डिसकस किया था कि कुछ नहीं होना है तो वही चीज हुआ जो हम लोगों ने कल कहा था तो वो मामला खतम हुआ बड़ी खबर भारती जनता पार्टी ने आज ते किया अजीत पवार अमिश्चा और सिंद्ग के साथ जो बैठक हुई उसमें कि तीनों ही पार्टीयों की एक एक मैनिफेस्टो आएगा जो अगले सब्ता आजाएगा अपने अपने लोगों को आप डालेंगे वो कमिटी के साथ जो है बैठक करके तो एक तरफ क्लियर कट थाट प्रोसेस बटवारा क्लियर और मैनिफेस्टो भी एक जैसा तो यह सारी चीजे क्या बता रहा है कि वी हैब को टू सेट्स ऑफ अलाइंस एक अलाइंस जहां गाली गलोग चल रहा है लीडर्स का कौन है पता नहीं है जो प्रॉब्लम्स को सुल्जा सकता है वह खुद प्रॉब्लम का हिस्सा हो गया है अगर छोटे-छोटे लोग लड़ रहे होते तो सरत्पवार का की डूटी थी कि उसको मना लेते वही फादरली फीगर है इस गड़बंदन के वह तो खुद उन्होंने सबको लड़ा वड़ा करके वह कॉंग्रेस पचासी हम भी और सिर्फ जेनावी पचासी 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 लेगर के चले गये हैं उनको टेक्निकली मिलना था पचास लेकिन वह पचासी लेगर के अपना निकल लिए तो यह आप देखिए कि एक तरफ महा ट्रबल एलाइंस है महा अगाली नहीं वह संजय झी रूपम यह पुराने पुराने हिसले की संजे दीरूपम जो है शीम चैना में थे और जो सामना अख़मार के इसकुर्टिव एडिटर जो संजे राओ थे उन्होंने कहा कि यह ये महाविनास अगारी है तो महाविनास अगारी तो बाकी लोगों को विनास करेगा बाद में ये खुद को ही विनास करने में लगे हुए है। जो पिछले दिनों चापे पड़े थे तो करपसन से बताया गया और उसी तरीके से एक और फैसला अमिश्चा नहीं लिया। जनता पार्टी की दलक्खल अंदाजी इस बात को लेकर है कि नेरेटीव से हम कोई समझाता नहीं करेंगे। हम ये समझाता नहीं करेंगे कि विचारधारा अलग-अलग है और उस विचारधारा अलग-अलग विचारधाराओं के साथ हम किसको टिकट दे रहे हैं, कौन सी बाते कर रहे हैं, इसका कोई फर्क दूसरी पार्टी पर नहीं पड़ेगा, ये नहीं होना चाहिए। इसलिए मनिफेस्टो एक लाने की बात कर रहे हैं। इसलिए आप क्लियर कट सोचिए कि हर व्यक्ति अगर किसी ने कुछ बोला, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसे पार्टी से बाहर निकाल दिया जाएगा, लेकिन आपको सम्मान कौन से बड़े नेता दे रहे हैं, इस बात को ध्यान में रखना है, इसलिए अभी प्रात्मि जीतने के लिए अभी छोटे मुटे विवादों में जाने के लिए नहीं है, और यही बात है कि आज महायुती में जिस तरीके से आगे बढ़ा जा रहा है, जो सीट के लिए कंडिडिट डिकलियर सन है, और फिर एक मुष्ट परचार का एजेंडा तयार किया जा रहा है, ल लेकिन राहुल गांदी क्या कभी जाते हैं, तो इस बात से बचते हैं, शरत पवार भी इसे नाराज चलते हैं, लेकिन इन तीनों पार्टियों का अगर एक मेनिफेस्टो हो जाए, तो क्या सेकुलरिज्म पर इतना ज़्यादा समझवता उद्धब ठाकरे की पार्टी कर पाएगी, जितना की कॉंग्रेस पार्टी बात करती है, तो ये समस्याएं महरास्ट के अंदर इन लोगों के लिए इसलिए है, क्योंकि अगहारी में उद्धब ठाकरे शामिल हो गये हैं, और ये एक अननिच्रल गठ बंधन है, शरत पवार और कॉंग्रेस की दिकत नहीं ह ये दोनों एक साथ चुनाव लड़ते रहे हैं, अब ऐसे स्थिती में कारकरता कन्फ्यूज, नीचे के लोकल लीडर कन्फ्यूज, और उस कन्फ्यूजन में लग रहा है कि चुनाव परिनाम बड़ा चौकाने वाला हैगा लेकर पानल दौर की मीटिंग्स हो रही है, तो महराज चुनाव पर आप अपनी राए कमेंच कर लिखें, देखते रहे, क्यापटल टीवी, नवसकार